दुनिया भर में कुरोना वाइरस का कहड़ जारी है और चिंता की बात ये है कि इस बीमारी की चपेट में आकर मरने वाले लोगों का आकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। उसका नाम है न्यूजीलेंड लेकिन न्यूजीलेंड ने ये कमाल कैसे किया। इसी हफ़ते न्यूजीलेंड अब लेवल वन जो 40 एर एलेट सिस्टम का सबसे निचले दरजे का लेवल है उस पर चला गया है। नए नियमों के मताबिक आप सोशल डिस्टेंसिंग की वहाँ क प्रधानमंत्री का कहना है कि जब उन्हें इस बारे में ख़बर मिली तो उन्हें थोड़ा सा डांस करके अपनी खुशी का इजहार किया। लेकिन सवाल ये उड़ता है कि न्यूजीलेंड ने ये कामयाभी कैसे हासिल की। इस देश ने 25 मार्च को पहली बार लॉकडाउन लगाया था जो एक नया फोर स्टेज अलेट सिस्टम है और ये सीधा लेवल फोर पर गया। इस दोरान सारे कारोबार बंद कर दिये गए, स्कूल कॉलेज बंद कर दिये गए और लोगों को घरों में रहने की सला दी गई। पांच हफतों के बाद अप्रेल के महीने में इ कोई रोक नहीं है और सारजनिक परिवहन पर लगी पाबंदिया भी हटा ली गई है। लेकिन देश की सीमाएं विदेशी सैलानियों के लिए बंद रखी जाएंगी। इसके अलावा विदेश से आने वाले न्यूजिलेंड वासियों को 14 दिन के लिए आइसोलेशन ये गए और इस पीमारी से वहां केवल 22 लोग मारे गए हैं जो एक बड़ी काम्याबी बताया जा रहा है। वहां ये वाइरस सबसे पहले फरवरी के अंत में पहुचा था लेकिन संकट को समालने के उसके तौर तरिकों ने पुरी दुनिया को प्रभावित किया है।